नमस्कार आप देख रहे हैं जी हिंदुस्तान आपके साथ इस वक्त में लक्ष्मी उपाधिया इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें चिक टॉक स्टार सिया ककड की आत्मात्या का मामला इस वक्त की बड़ी खबर सिया का कड़ अतमत्य मामले में खुलासा हुआ है वो चार से पांच दिन से तनाव में चल रही थी पिछे च्वे चार-पांचे दिन से वो तनाव में थी दिल्ली पुलिस की अब तक की तव्थीश के मताबिक सिया का मोवाईल फॉन सीज किया गया है उस phone के lock को अब तक खोला नहीं जा चक सका है घरवालों की मदद ली जा रही है ये कोशिश की जा रही है कि घरवालों की मदद से उसे unlock कराया जाए phone से कई सारी detail पुलिस को ऐसी मिल सकती है जिसके जरिये इस पूरे मामले में जांच परताल करने में पुलिस को थोड़ी आस्तानी होगी पुलिस स्कूल प्रिशासन और नजदी की दोस्तों से भी पूस्ताच कर सकती है इस पूरे मामले में लेकिन आपको बता दे कि इस तरह टिक टॉक सलिविटी की आत्म हत्या ने कई बड़े सवाल भी खड़े किये हैं शोक कर दिया है लोगों को कहीं न कहीं शोकिंग भरी खबर ये एक आह भरी होगी हमने न सुनी होगी जाते जाते तुमने आवाज तो दी होगी 16 साल की सिया आखर क्यों सो गई मौत की आगोश में इतनी कम उम्र में शोहरत की बुलंदियों को छूचुकी सिया के लिए मौत जैसे शब्द मुनासिब तो नहीं लगते लेकिन शोक सिया के खामोश होने की खबर पर अब यकीन करना पड़े सिया ककर जिहां यही नाम था हसीन और मासूम सी दिखने वाली उस टिक टॉक संसनी का बस वीडियो सोशल मीडिया पर लोड हुआ नहीं कि हजारों लाखों दिवाने उसकी हर एक अदा पर फिदा हो जाते लेकिन क्यों क्यों खामोश हो गई सिया क्या वाकई अब उसके चाहने वाले उसके दिदार को महरूम हो जाएंगे जिहां सच यही है क्योंकि सिया अब महरूम हो गई है यह ऐसा सच है जो है तो बेहत कड़वा लेकिन कड़वे घूट को अब पीना ही पड़ेगा क्योंकि सिया ने खुदकुशी जो कर ली है आखर प्यों सिया ने ली खुद की जान दिली के प्रित विहार इलाके में रहने वाली 16 साल की सिया ककड़ के मौत की खबर जैसे ही घर के दहलीज से चाहत के बाजार में पहुँची दिवानों का दिल धक से रह गया यकीन पर यकीन कर पाना मुश्किल हो गया पर अफसोस की काश वो जिन्दा होती लेकिन हर जहन में बस एक ही सवाल कौंध रहे हैं कि आखर लाकों दिवानों की दिवानगी हासल करने वाली 16 साल की उस शहजादी ने क्यों खुद के लिए मौत मुकररती अब किसी के लिए दिवानगी ऐसी हो तो तूटे दिल से आह भी निकलेगी और सवाल भी नेकिन दिवानों के सवालों का मुकमल जवाब अभी किसी के पास नहीं है ना चाहने वालों के और ना ही जानने वालों के पर हाँ पुलिस ने फौरी तोर पर जाश के बाद इतना जरूर कहा कि सिया ने मौत के एक रात पहले अपने मानेजर अरजुन सरीन से फोन पर बात की थी अरजुन ने उस आखरे बाद शीत का पूरा ब्योरा पुलिस के सामने बया कर दिया है लेकिन इससे मौत की वज़े का माकूल जवाब नहीं मिल पाया है अपनी अदा से अपने दिवानों के दिल में जान डाल देने वाली सिया का बेजान जिस्म पोस्तमोटम के लिए भेज दिया गया है लेकिन जवादिलों की चाहत का यूँ फना हो जाना वाकई हैरान कर रहा है सिया की आत्महत्या के बाद कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हालांकि मौत जैसा शब्द मुनासिब तो नहीं लगता सिया के लिए लेकिन ये सच है कुछ लोगों को आद तक विश्वास नहीं हो रहा है कि सिया ने आखिर आत्महत्या क्यों की कुछ मेमान इस वक्त मेरे साथ जुड़े हैं उनका पड़्चा उसके बाद हम इसी विश्वापर चर्चा करेंगे बहुत कुछ नजर आ रहे थी और उसी दिन आत्महत्या जैसा कदम उठाने की वज़या आप क्या मान रहे हैं प्रतिक जी क्या आवाज आप तक मिल रही है मेरी आपको जी आपके आवाज आ रही है आपकी आवाज आ रही है तो मैं यह कह रहा था कि मेरी उसे कुछ लास दस दिन पहले बात हुई थी तो मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा था कि वो किसी समस्या से जूज रही है या किस कोई प्रॉब्लम हो बहुत ही खुश मजाज लड़की थी बहुत अच्छी लड वो दोनों भी काफी फेमस टिक टॉक सारे हैं उनको मैंने पूछ रहा कि क्या हुआ है ऐसा क्या हो गया तो देए उसके बाद भी उनको कोई अपडेट नहीं और कल शाम कोई थी वो भी बहुत हैपी तरीके से बात करी थी कुछ ऐसा सोचा नहीं जा सकता कि कुछ गरवड ह अब भी होगी या वो कुछ देप्रेस लग रही है ऐसा कुछ भी था तो हम सब लोग यकीन कर पाना बहुत मुशकिल हम सब कर लिए कि उसने ऐसा कर लिए उसके क्यों था लिया है वह हमेशा कि कि मुझे आगे बढ़ना है आप यतने फेमस स्टार्स के काम करते हो मुझे भ हम लोग को अगर देदो तो हम लोग भी आगे बढ़ जाए उसका हमेशा थे था आगे बढ़ना है कुछ कनिया करना है आगे बढ़ना है यह था और इस नहीं हां तक बोला था आप घर आए मुझे मिलते हैं फिर कुछ आगे प्लान करते हैं इवें उसके मैनेजर भी मेरे क उसने ऐसा कदम कि उठा लिया मैं कल से 3-4 वर फोन कर चुका उपा रहा है मुझे ऐसा लग रहा है अभी वो फोन उफा लेगी चाहिए क्योंकि जब कोई अपना जाता है ना तो ऐसे में कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है मैं हमारी जाता कोई बात नहीं हुए थी लेक कपूर इस वक्त मेरे साथ जुड़े है अनुजा जी एक बहुत बड़ा सवाल कहा ये जा रहा है कि पिछले 4-5 दिन से बहुत तनाव में थी सिया क्या तनाव इतना बड़ा हो सकता है कि हमारी जिंदगी चील ले 16 साल की बच्ची है तनाव तो आप समझी सकते हुआ नॉमली एक बच्चों में तनाव रहता है बट यहां पर केस सुषांत की तहां नहीं है सुषांत में जहां फाउल प्ले की बात कर रहे हैं दर इस पॉसिबिलेटी यहां पर कुछ और है अब आप समझेए बहुत पहले सुषांत का केस देखते हैं तो यहां पर लड़की जो है अब शुषांत एकदम से जहां पर एक मिलियन उसके फॉल्वर्स मरने के बाद 11 मिलियन फॉल्वर्स में पहुंच गया तिरस पॉसिबिलेटी कि इस लड़की को क्योंकि इसको बहुत बड़ा बनना और बहुत उं पर उसके बड़ा बनना चाहती है तो एक लाइम लाइक लेते हैं इवन आपके मिलियन फॉल्वर्स में लाइम लेते हैं इस बच्चे ने लाइम लेने की कोशिश करी है तो जहां पर कि मरने के बाद मेरे मुझे उस वकत आई फील इस अ कनेक्शन कि यह उस फीलिंग पर आ जाने के बाद बहुत सवाल जो खड़े कर रहे हैं उसमें पॉल प्लेड़ी है इस बच्ची के केस में यहां पर रातो रात जो आप एक्टर बनना था मुझे कुछ ऐसा करना था मुझे कुछ तो कभी कबार क्या होता है आपनी को लगता जीते जीव चीज नहीं कर पा रही अनुजा जी आपकी आपकी बात को मैं समझ रही हूँ लेकिन सवाल ये कि बड़ा बनना इंसान को जीते जी होता है ना अपना नाम होते हुए हम खुद देखना चाहते हैं अपने परिवार को दिखाना चाहते हैं अपने शुब्चिंतकों को दिखाना चाहते हैं लेकिन और यहां पर वो बच्चे जो होते हैं कि तभी तो बच्चे हैं 16 साल में आपका प्रो फ्रेंटल कोटेक्स बना नहीं होता है बाइस के उबर में जाके आपका लास्ट ब्रेन का वो हिस्सा बनता है जो आपके अर्जिस और इस तरगी की बेवकूफियों को सभाल सकते हैं और अर्जिस को कंट्रूल कर सकते हैं बच्चों को आप 16 साल के बच्चे को ना बोलोगे वो कूद नहीं जाते हैं मोबाइल नही कि रिजनिंग पावर में ही उती है इतना समझने की बात नहीं होती है तब तो कि ट्रेंक्स ड्रग्स सेक्स इंस अथना घुस्ते यह लोग यह नहीं है इसकर शुषांत के रोल ने बहुत एग गलत मैसेज भी चला किया है और वह बहुत बढ़ा इशू है इस वक्स आप एक चीज़ को लोगे, आपके बाद उसकी भूक और तेज हो जाएगी, आप मुझे और चाहिए, मुझे और चाहिए, तो यहाँ पर उसने ये देखा कि सुशांत के मरने के बाद उसको बहुत पब्लिस सिटी मिल गएगी, तो बच्चों में ब्लूवे लाप के बाद कै से हुआ, बच्चे मरना शुरू हो गए, तो यहाँ आपका कहना यह है कि एक जो मैसिस गया, सुशांत की डैथ का, सुशांत की आत्महत्या का, वो कहीने कहीं, उनके फैंस, उनको फॉलवर्स में, एक नकरात्मक भूमिका भी कहीने कहीं, वो अदा कर रहा है, और ऐसे मैज परिवार के जरीए उसको अलोग कराया जाए, ताकि हो सकता है कि फोन से कुछ ऐसी डिटेल सामने आपाएं, इससे बहुत आसान हो सके इस पूरी जाँच को आगे बढ़ाना, कोई जानकारी इस वक्त आपके पास? जो बिल्कुल क्योंकि जो तिल्ली पुलीस है, वो लगातार इस फूरे मामले की जाँच कर रही है, पुलीस को इसके पास से जो रूम है, वहां से कोई सुसाइड नोट बराबन नहीं हुआ है, और जो सिया गंकर है, इन्होंने एक फासी का फंदे से इन्होंने सुसाइड साथ क्या है, वहां से बिल्कुल कि जो परिवार की लोग है, उनसे जानकर जुदानी की कोशिश की जा रही है, चिस स्कूल में पढ़ते थी, वह स्कूल फीलाल बंध है, और जो उसके करीब धोस Sek उनसे पुलिस पूश्टाज करेगी और जो स्कूल के परशासन के लोग हैं उनसे भी पूश्टाज करेगी ताकि जो उसका कारण है वो पुलिस पता लगाए जा सके लेकिन पुलिस का यह भी कहना है कि शुषासिंग राजपूस से जुड़ा कोई ऐसा अभी तक पुलिस को खी कर सामने नहीं आये उसके वरे से प्रिशांती है उसका पुई एंगल हो सकता है तो फिलाल पुलिस कर रहे हैं कि जो तक ही जो तमाम चيज़ेे वह निकल कर बहारा सकती है तो फिलाल अभी जो मोघehा वह लॉक है उसको अन्लोक किया जाएगा उसके बास में उसके अगो पुलिस को पता चलबाए कि आखितार क्या वज़े थी जिस वज़े से अपने घर में सुसाइड किया अपसे जानकरी लेती रहूंगी उपादी गुलाची नियूजरूम से हमारी सायोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं उपादी सवाल हर किसी के मन में यही है कि आखिर ऐसा क्यूं हुआ क्या वज़े रही कौन जिम्मेदार है ऐसा क्या हो गया पिछले 24 गंटे में कि अपना वीडियो अप्लोड करते समय जो सिया ककड़ खुश नजर आ रही थी बेहाद वो उसी दिन 24 गंटे के अंदर ही वो आ सवाल बहुत हैं जब से यह ख़बर आई है कि सिया ककड़ जैसी टिक टॉक सेलेबरिटी जो महस सोला साल की हैं जिन्होंने बहुत जल्दी अपनी उम्रुक के हिसाब से बहुत कुछ पा लिया अगर वो ऐसे चली जाती हैं अपने आप अपनी आप महत्या कर लेती हैं दु पूरी बॉलिवूड इंडस्ट्री हिल जाती है अभी तक लोग एंटर्टेंवन्ट वर्ल्ड से जुड़े हैं या जो फैंस हैं वो उससे नहीं उबर पाए हैं और अब अचानक एक ऐसी ख़बर का आना कि महज 116 साल की लड़की जिसने इतना कुछ पा लिया टिक टॉक ऑफार्यान जैसे प्लाटफॉर्म से लेकर इंस्टाग्राम जैसे प्लाटफॉर्म पर लेकर जिस पे इतने उनका आखरी विडियो भी जो था पंजाबी गाने पर वो बोहिम्या के गाने पर उन्होंने डांस किया था तो ऐसे ने समझ पाना कि एक नन्हीं सी जान ही कहेंगे हम उनको कि उनके दिल पर ऐसा क्या असर कुआ क्या दिमाग में उनके चल रहा था कि इतना बड़ा कदम उन् मनना था वो चाहती थी कि मैं बहुत जल्द एक बड़ी सेलविटी बनू और जब सुशान की डैथ के बाद उन्होंने देखा आत्मत्या के बाद उन्होंने देखा कि उनकी फोलोइंग बहुत जादा बढ़ गई है तो शायद उनके दिमाग में ये रहा होगा कि कुछ वे सुशान की मौत के बाद कई युवा हैं जिनका डिप्रेशन कहीं ना कहीं ट्रिगर हुआ जो उनके मन में उथल पुथल चल रही थी वह कई ना कई उनके दिमाग तक वह पहुंच गई और शायद हो सकता है कि सिया भी उनमें से हैं मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी जिस साल के उम्र जब इस उम्रों में बच्चे पढ़ाई कर रहे होते हैं उनके दिमाग में अभी सिर्फ सपने ही होते हैं वो बच्चों मेंसे थी जो कमा भी रही थी ऐसे में हो सकता है कि वह बहुत एमबिश्यस रही होंगी और आप एमबिशिन्स वह कैसे पूरा करें और उ अब सक सवाल खड़े रहेंगे, सही का उपादी बहुत शुक्रिया आपका निवेज आपका भी अनुज़ा जी और प्रतीक गोड़ आप सब का बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए, तो सवाल कई खड़े हो रहे हैं, सिया ककड़ अपनी आत्महत्या के पीछे स सवाल कई छोड़ गई है, पोलिस जांज कर रही है, खुला से होंगे, देखना होगा कि आखिर इसकी वज़ा क्या रही, चोटा सा ब्रेक फरल लोटेंगे, देखते रहे हैं, जी हिंदुस्तान